हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये हमारे पास एलजी कंपनी का मिक्सर है। गांव में आया था बेचने के लिए, तो हमने इसको ख़रीदा था। आठ सौ रुपये में इसको हमने ख़रीदा था। दोस्तों, ये बहुत ही सस्ता मिक्सर ख़रीदे थे हमने, लेकिन ये एक हफ़्ता ही नहीं चला। तो दोस्तों, देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। दोस्तों, सबसे पहले हम इसमें का कपलर निकालेंगे। एक स्क्रू ड्राइवर से इसको उठा देंगे तो ये हमारा कपलर बाहर आ जाएगा। दोस्तों, अब हम इसको उल्टा करके इसमें का स्क्रू खोलेंगे। दोस्तों, मोटर का कनेक्शन हम खोल लेंगे और मोटर को बाहर निकालेंगे और देखेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। दोस्तों, आप लोग पूरी वीडियो नहीं देखते हैं और आप बाद में पूछते हैं कि ये कैसे किया। तो दोस्तों, आप वीडियो को पूरा देखें और अच्छे से समझें। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट में आप ज़रूर बताएं। दोस्तों, ये हमारी मोटर बाहर आ गई है। दोस्तों, इसका आर्मेचर ख़राब हो गया है। दोस्तों, इसका कॉयल भी हम चेक करेंगे। दोस्तों, इसका कॉयल एल्युमिनियम से वाइंडिंग किया हुआ है। दोस्तों, ये एल्युमिनियम से भरा हुआ है, तभी इसकी मिक्सर बहुत ही सस्ता मिला है हमको। दोस्तों, ये हमारे पास नई मोटर है और दोस्तों, ये कॉपर की मोटर है। दोस्तों, इसको हमने सात सौ रुपये में ख़रीदा है। दोस्तों, अगर आपको नया मोटर लेना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से ले सकते हैं। दोस्तों, जब नया मोटर लेते हैं तो मोटर जाम रहती है, तो हम उसे फ्री करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले हम दोनों कार्बन को बाहर निकालेंगे और फिर इसको हम फ्री करेंगे। दोस्तों, ये हमारे पास है मशीन का ऑयल, इसको हम डालेंगे बुश में। दोस्तों, अगर आपके पास ना हो तो आप इसको मोबिल ऑयल भी डाल सकते हैं। इससे क्या होगा दोस्तों, ये फ्री चलेगा। दोस्तों, अब हम इस मोटर में हम नया कार्बन डालेंगे। दोस्तों, जो मोटर के साथ कार्बन आया है वो कार्बन हम नहीं लगाएंगे इसमें, और इसमें हम नया कार्बन लगाएंगे। पुराना कार्बन ज़्यादा दिन का हो जाता है तो ख़राब हो जाता है, वो एकदम पत्थर हो जाता है, तो कार्बन घिसता नहीं है तो कम्यूटेटर को ख़राब कर देता है। इसीलिए दोस्तों हम नया कार्बन लगाते हैं, मोटर के साथ आता है उसको हम नहीं लगाते हैं। दोस्तों, अभी हमारा कार्बन लग गए हैं दोनों, अब हम इसको चला कर चेक करेंगे। दोस्तों, अभी हम इसको सीरीज़ में चेक कर रहे हैं और हम इसमें चेक करेंगे कि इसमें लीकेज तो नहीं है। दोस्तों, अब हम इसको डायरेक्ट चलाएंगे, इसको हम प्लास से पकड़ लेंगे मजबूत से और चलाएंगे।
दोस्तों, इस मोटर में थोड़ा स्पार्क कर रहा है क्योंकि इसमें 280 वोल्टेज आ रहा है दोस्तों। दोस्तों, अब हम इस मोटर को फिट करेंगे, उससे पहले इसको हम चारों को लगा देंगे। इसको लगाने से हमारी मोटर हिलेगी नहीं और ऊपर नीचे भी नहीं होगी। तो ये चार रबड़ है, इसी के ऊपर मोटर को हम बैठाएंगे दोस्तों। दोस्तों, अगर आपके घर में ज़्यादा वोल्टेज आ रहा है तो आप मिक्सर को मत चलाइए, नहीं तो ये ख़राब हो सकता है। 220 और 230 वोल्टेज पर ही चलाइएगा। दोस्तों, हम ऊपर का कवर लगाएंगे और दोस्तों ये रबड़ भी लगाना है, लेकिन नहीं लगाएंगे क्योंकि ये मोटर ऊपर नीचे नहीं हो रही है। अगर होती ऊपर नीचे तो इसका हम रबड़ लगा के इसको बाद टाइट करते। कवर को अच्छे से पकड़ कर इसको हम उल्टा कर देंगे। उसके बाद हम चारों स्क्रू को लगा देंगे। दोस्तों, अब मोटर का हम कनेक्शन करेंगे। दोस्तों, मोटर के एक साइड में तीन वायर आई है जो कि ये स्पीड है, इसको हम Switch में लगा देंगे। दोस्तों, अब एक वायर मेन लाइन है, एक वायर मेन लाइन को हम बीच में लगा देंगे। दोस्तों, ये हमारा कनेक्शन है दोस्तों, आप इसको देख सकते हैं। दोस्तों, ये हमारे पास ओवरलोड है। दोस्तों, इसमें दो वायर लगती हैं, एक वायर मोटर की वायर लगेगी और दूसरी वायर हमारी मेन लाइन जो आएगी उसमें लग जाएगी, इसका कनेक्शन हो जाएगा। दोस्तों, अभी हमारा सारा कनेक्शन हो गया है, अब हम इसको अच्छे से फिट कर देंगे। दोस्तों, इसमें हम पपलर लगाएंगे। इस इस मोटर में चूड़ी वाला पपलर लगेगा दोस्तों, तो इसको हम लगाएंगे। ये दोस्तों उल्टा घूमेगा तो ये टाइट होगा। इसको एक स्क्रू ड्राइवर से और प्लास की मदद से इसको मार कर हम इसको टाइट कर देंगे। एक बार ये टाइट हो गया तो दोबारा जल्दी नहीं खुलेगा। दोस्तों, ये हमारा मिक्सर अब रेडी हो गया है, अब हम इसको चला कर चेक करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों, आपसे फिर मुलाकात होगी मेरी अगली वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।